इपीजी पाट सालायाम भावताम भावती नांच स्वागतम ममनाम राम राज उपाध्या यहा श्रीलाल भावादुर शास्त्री राष्ट्रिय संस्कृत विद्या पीठस्य पौरोहित्य विभागे उपाचारियोस्मी अथर्वबेदे अलंकाराहा इती विशयम अधिकृत्य अहम अत्र समूपस्थितोस्मी अत्र अथर्वबेदे अलंकारानाम परिचया हा अथर्वबेदे अलंकारानाम विशिस्थियम अथच अथर्वबेदे अलंकार शंबंधिताहा केके विशयाहा कथम कथम प्राप्यनते एताद्रिशानाम सर्वेशाम विशयानाम अस्मिन पाठे विवेचनम भविश्यती आदव प्रस्तावना जानन्ति सर्वे अलंकारानाम नामानी काब्वे सौंदरिया विविद्धै अलंकारानाम परिचयाते प्रायसाह जना अवगच्छनती अलंकारानाम परिचयाहा भामहह, भामनह, उदभटह, रुद्रट इत्यादी आचारियाह, स्वकिये काब्वे कृतवन्तह, संती सामान्य रूपेन अलंकारानाम उदभावका अपी, संती, एते आचारियाहा तरही एतेशू ग्रन्थेशू, तथाच परवर्ती आचारियाहां ग्रन्थेशू, अलंकारानाम प्रिचयोगहा उचितम प्रतिभाते परंच, वैदिके काले, एते आचारियाहा न आसन, तरही अथर्ब बेदे अलंकारानाम इती विशयानाम प्रतिपादनम कथम भवेश्यते अस्माकम मतम मस्ते, पूर्वे अलंकारानाम चर्चा नासीत, फरंट वर्तमाने अलंकारानाम अन्विशनम मंत्रेशू करतुम सक्केते यथा काभ्यस्य सौष्ठमं अलंकारे विद्यते तथा मंत्रे अलंकारा संतिनवा इती विचिंत्य अस्य विशयस्य प्रवरतनं अत्रक्रियते अस्यो परी सहाईयम भविश्यते आचारियाह मात्रदत्रतिवेदि महोदयेन लिखितह ग्रंथाह अथर्वबेद एक साहित्तिक अध्यन वास्तविक रूपेण अथर्वबेदिये सौ मंत्रे सौ अलंकारा नामस्थानं किम अस्ती इती अस्मिन विचारियते अलंकारा नाम उपादेयता आदो अलंकारा नाम उपादेयता काब्य अलंकारे एका पंग्तिह दृष्यते नकांतम अप निर्भूशम विभाति वनिता मुखम अत्र सामान्य उदाहरनेन अलंकारा नाम दुपादेयस्य दर्शनम भवते अत्रवुच्यते वनितायाहा मुखम यथा भूशन रहितम नविभाती तथा काब्यादेह अलंकार रहिताहा नप्रसीदन्ती मूलस्वरूपेणतु मंत्राहा विद्यमाना संदे अलंकार रहिते सत्यपी मूलस्य हरासुर्न भवती परंचालंकारा द्यारोपणीन तस्यस्वरूपहा आकरशको भवती अतहा रोचकता विवर्धती मनसी आनंदम आयाती इत्यादयह भवंतहा स्वयमेवानु भवं कर्तुम सक्नुवंती बेद मंत्रे सु अपी आकरशकता रोचकता चो प्रभूत मात्रायां प्राप्यंते तत्रहेतु हु बहवा भवितुम सक्नुवंती परंच तेसु हेतुसु अलंकाराहा अपिसंती इती प्रतिभाती काभ्या लंकार शूत्र वि बृत्तव वामन महोदयाहा वदंती सौंदरियम अलंकारहा अर्थार सौंदरियम अलंकार अस्ती तत्संदरियम काभ्येशु मंत्रेशु जनेशु वा भवितुम सक्नोती जथा प्रसिद्धम अस्ती के यूरान विभूषयन्ति पुर्शम हारान चंध्रोज्वाळा नस्नानम न विलेपनम न कुषुमम नालंकृता मुर्धया वान्येका समलंकरोति पुरुषम या संस्कृता धार्यते खी अन्ते खलु भूषणा निसततन वाक भूषणम भूषणम अत्रवाक भूषणं किमस्ते इत्यस्यो परिविचारह कृतवंत शंते अनेन प्रकारेनो सरवेसां भूषणानी भवंते एवं वक्तुम्न सक्यंते वेदेशु अलंकाराहा नसंते मात्रदत्रत्य वेदी महोदयाहा लिखंते मंत्रानाम अलंकारादी विशये रिशी नाम मध्धे ज्यानम नासीद इतिकतनम सम्यक नो प्रतिभाती यतो ही सरवेसां मंत्रानाम मध्धे अलंकाराहा व्याप्ता संते अत्अलंकारानाम प्रयोगेन मंत्राहा प्रभावपूर्णाहा भवंते बेदेशु अलंकारानाम महत्वम् वेद मंत्र द्रश्टाराह रिशयह मंत्रेशु अलंकारानाम दर्शनम कृतवन्तह नवा इति विचायह नास्ते विशयोस्ती मंत्रेश्वलंकाराणां प्राप्तिर्भवतिनवा अलंकाराणां मुख्यम कारियम किमस्ती सुन्दर्ता विवर्धनम अस्य संकेत हा रिग्युवेदस्य दसममंडलस्य जायेव पत्य उसती सुवासाहा इत्यस्मिन रिची प्राप्यते अत्र लिख्यते यथा सुभूसिता इस्त्री अतीव सुभमाना भुत्वा पतेहे चित्तम आहला दयती तथा काभ्यम अपे अध्येत्रि जनान रिदयाहलादं विवर्धती रिगवेदस्य नैके स्वस्थलेशु अरंकृताहा इत्यस्य सबदस्य प्रयोगाहा प्राप्यते तत्र प्रथमे मंडले प्राप्यते अरंकृणमंतु वेदिन रिगवेदे यस्ति प्रथमे मंडले अत्र मूल रूपेण वेद्यहा अलंकारा अर्थम पारशकर ग्रिय सूत्रे एस एव विधिर जत्रा क्वचिद्धोमह इती सूत्रम अस्ति तत्र हवनात पुरवं पुंडस्य वेद्यादीनाम् वा संसकारह क्रियते अस्यनाम अस्ति कुषकंडिका अस्मिन कुषैही परिश्तरणम इती एको विधिही अस्ति अस्मिन विधाव वेद्याहा चतुरशू दिख्छु परिश्तरणं क्रियते यतोही यज्यवेदिह नगनम माभवेत सत्पथ ब्राम्हने एकम बचनम प्राप्यते यज्याह नगनतया भिभेती तसमादेव परिहारार्थं बरहिसा परिश्तरणं क्रियते अतहा अत्रकुसई परिस्तरणं वेद्या अलंकारो विद्यते इसा वास्यो पनिशदी हिरन्मैन पात्रेण सत्यस्या पिहितं मुखं इती अलंकारं प्रतिध्वनितं करोती सत्यस्यमुखं हिरन्मैन पात्रेण पिहितं अस्ति अर्धात ब्रह्म अस्ति वेद मंत्रह जीव अस्ति अधेता मध्य अलंकारा संती यही प्रभावईही नकेवलं जनाह अपितु देवता चाकरिष्टं भूत्व यजमानस्य मनोविलसितं सिध्यन्ती अथर्ववेदे सब्दालंकाराहां सब्द एव मूलम अस्ति अर्थाहा तु सब्दे संप्रिक्तास संति अतह सब्दालंकाराष्य अथर्ववेदान सारेण संपादनं आवस्यकं अस्ति अथर्व वेदिय प्रथमे मंडले रिसयो बदंती वाचाम बदामी मधुमत वाण्या अलंकारस्य प्रतिपादनं क्रियती तदा मधुमती वाणी उच्यते तदा अलंकार युक्ता सा वाणी भविश्यती मंत्री सुवरणा वृत्तो या चारुता द्रिश्यते सा सब्दा लंकारस्वरूपाई वास्ती अतहा सब्दा लंकारा नाम बिविधाहा स्वरूपाहा संदे अतर्व वेदे अनुप्रासा लंकारहा अतर्व वेदे अनुप्रास द्रिश्टिया वलोकने वरणा वृत्या पदा वृत्याच सहा पादा वृत्तिरपि द्रिश्यते संसकृत काब्वे स्वपी त्रिश्री नाम वृत्ति नाम दर्शनम भवती पादा वृत्याहा न्यू नत्वं विध्यते बेद मंत्राणाम इदमस्ति वैसिस्ट्यम पादा वृत्या मंत्राणाम लयात्मकं सोंदर्यम विबर्धती वरणा वृत्ति परंपरायाहा दर्श उपर युक्टेशु, सरवेशु मंत्रेश्वनु प्रासस्यत प्रदर्शनम् भवादि जथा प्रतमे उद्धरने शत्रू नाम कोपशांत ए इंद्रश्य प्रार्थना विद्यते वेदेशु इंद्रह सरवाधिको सक्ति युक्तह देवता अस्ति अत्र नो इती वरनस्या वृत्तिर भवते अत्र अनुप्रासालंकारश्य प्रदर्शनम् भवते दितिये उद्धरने नकारवरनस्य तकारवरनस्य चा वृत्तिर भवते अत्राप्यनुपासालंकारो विद्यते त्रितिये चे तुरुथे चो धरने तकारश्य नकारश्य चो वरनस्या वृत्ति अनुप्रासालंकारश्य प्रती तिही कारयते अत्र वर्ण विन्यासयो उपनगरिका वृत्ति ही द्रिश्यते यथा उपनगरिका वृत्तव वृत्यानुप्रासस्य सुंदरता द्रिश्यते तथा पूरुषा वृत्तव अपिद्रिश्यते बर्मानिते बर्मना च्छादयामी मनवेवाम मित्रा वरुणों वृता वृत्तव अत्र प्रयुक्तान जुध्धरनानी मित्रा वरुण देवता विचयकाश्चंती अत्र क्लिष्टतायाह दर्शनम भवती क्लिष्टता स्वरूपोस्ति पुरुशस्या अत्र पुरुशा वरित्यानु प्रासस्य सुन्दरता दृष्यते यथा पारुस्य वेंज्यक वरणा वृत्तव पुरुषा वृत्ति वृत्यानु प्रासस्य दर्शनं भवति तथा कोमना वृत्तव अफिवृत्यानु प्रासह कत्यते आशाम आशाम विद्योतताम वाता वान्तु दिशो दिशाह नभूमि वातो अतिवातिनाति पस्यति कस्चन एको बहुनाम अस्तिमन्य इडिता विशं विशं युद्धायसं शिशाधी अत्र सरवत्र वरणानाम आवृत्ति प्राप्यते प्रथमाह मंत्रहा परजन्य सुकतस्य विद्यते अत्र सकारस्य तकारस्य च वरणयोह आवृत्तव वरणानाम सुकुमारता दिश्यते मंत्रस्य अरथावबोधाहा सुगमतया भवति दिवतिये मंत्रे वायोस्वरूपम प्रतिपाधितमस्ते अत्र तकारस्या वृत्ति ही भवती तृतीयम उदाहरणं मन्यु विशय कोस्ती अत्र सकारस्या वृत्ति ही द्रिश्यते अत्र सरवत्त वृत्यानु प्रासस्य दर्शनं भवती अनेन प्रकारेण छेकान उप्रासो भवती अश्मिन वर्णाना सक्रिग आवरित्य पेक्षिता भवती यथा अत्र मंत्री शुप्राप्यते एसाते राजन कन्या वधोर निधूयतामम संबस्रस्य पयसापि परवी संदिभ्येन दीदिही रोचनेन विश्वा आमाहि प्रदिशस्चतस्रहा एकाष्टका तपसा तप्यमाना जजान गरभं भहिमान मिंद्रं अनेन प्रकारेण छेकानु प्रासालंकारह वर्त्यानु प्रासालंकारस्य प्राप्यते एतद अतिरिक्टम अथर्व बेदस्य मंत्रेशु अन्तियानु प्रासस्यापि वर्णनं प्राप्नोते मंत्रस्य दुतिये च तुरुथे च पादस्यान्ते वर्णानां वर्णस्यमा आवरुत्तिही समान रूपेण ध्वन्यहा सुरुयन्ते अस्मिन मंत्रेशु सुन्दरता आगच्छतियता सम्वो मनांसि संब्रता समाकू तिर्णमामसी अमीजे विब्रता स्थनतानव सम्नमयामसी विते मदं मदावती सरम्यु पातयामसी प्रात्वाचरुम्यु पेसंतं बचसास्थापयामसी ममागने वरचो विहवे स्वस्तु वयं त्वेंधाना स्तन्वं पुशेम महियं नमंताम प्रदिशस्चत स्रस्त्वया ध्यक्षेन प्रितना जयेम अनीन प्रकारेन अनुद्यानुप्रासालंकार स्यात्र विवेचनम अभवद अथर्वबेदे यमकालंकाराह यथा अनुप्रासस्यकृते वरणानाम आवरित्तिही आवस्यकम अस्ति तथा यमकालंकारस्यकृते वरणसंगातस्यावस्यकता भवद वरणसंगातस्यावरित्तिही भिन्नार्थकाह स्यूहु परंचु भयुहु समार्ध्वनिश्वरणम भवेत अस्य यमका लंका अरस्य मुखाहा, संदसहा, आवृतिही, गरभाहा, संदस्टकहा, पुच्छहा, पंतिही, परिवृतिही, युगमकहा, समुदुगकहा, महा यमकस्चो हीदाहा, भवंति सरवान अदं तुतान हतान गरध्राहा, सेनाहा, पतत्रिनाहा, अदसंसदुह, संसाभ्याम करेणा नुकरेणच, अत्रोवयोह, मंत्रयोह, सुद्धरूपेण यमकालंका रस्य, प्रदल्षनं भवति, अत्र, तुल्य सुत्यो परियेव, ध्यानं अस्ति, वरणेशु किंचिद वैभिन्नम् भवेत्चेत नापत्ति है, एसहा नियमहास्ति, रास श ल न न चादीनाम, पारस्परिक, भिन्नतावसरेपी, सुर्ति साम्यवसात, यमकालंकार एव भविश्यति, अर्थालंकाराहा, अस्मिन, अर्थी सुवलंकाराहा, भवन्ति, नूतरा नाम, अर्था नाम, प्रगर्शनम, काब्वी, सुमंत्री, शुवा, अर्थालंकारे भवति, अस्यार्था नाविन्य कारणाद अर्थी सुर्दे हारिता, जमत्कारिता चवेवर्धती, यथा, अर्थ प्रकाराणाम निश्चिता संख्या नास्तित थैवा अर्था लंकाराणाम अपी निश्चिता संख्या नास्ति भरत्म होदयानु सारेड त्रय अर्था लंकाराश्चंति ये साम नामानी उपमा रूपक दीपकस्चंति परंच कुवलया नंद अलंकाराणाम संख्याशताधिकं प्राप्यते ध्वन्या लोकष्य करता आनंद वर्धनस्य मतं विद्यते अलंकाराणाम अनंतत्वात अत्र अभिनव गुप्ते न हेतु प्रतिपादिताः प्रतिभानंत्यात अता अथर्ववेदे अर्थालंकारस्य स्वरूपहा किद्रिशोस्ती इत्यत्र प्रतिपादिताः अथर्ववेदे उपमालंकाराः अर्थालंकारेशु प्रथमों अस्ती अर्थालंकाराः अस्मात कारणात अस्य महत्वं सरवाधिकं विद्यते ये तो ही प्रायसह सरवी अलंकाराह अस्यो पर्या धारिता संती काभ्या लंकार शुत्र व्रित्तव प्रति पाध्यते प्रति वस्तु प्रभृति रुपमा प्रपंचहा बेद मंत्रेश उपमा याहा प्रभूतम उदाहरणं दर्ष्टुम् सक्यते वैधिक्रिसयह उपमा उपमानंच न इव चित नू वत यथा आ चित्यादि सब्दैही पूरणा वगता आशन प्रायसह मंत्रेश उइव जथा इत्यादि वाचकानाम सब्दानाम प्रयोगहा उपमा प्रदर्शनं करोती अतहा स्रमण मात्रो पमायाहा स्वरूपम जत्रनिस्चीयते तत्रस्रोती उपमा भवती अथरव वेदस्यो प्रारंभिके सुकते अथरवारिशिमहो दयाहा एताद्रिश्यो पमायाहा प्रयोगं कुरवन्ती यथा इहई वामिवी तनुमे आर्थनी इव ज्याया वाचस्पतिर नियक्षतु मैये वास्तु मैश्रुतम ते आचरंती समनेव योशा मातेव पुत्रम विभृताम उपस्थे अपसत्रोन विध्यताम संबिदाने आर्थनी इमे विश्पुरंती अमित्रान पुत्र इव पितरम गच्छ स्वज इवाव विश्ठितो दस बंध मिवावक्रामी गच्छ करते करत्या करतम पुनहा अत्र इव इस उपमाया हा उदाहर्णम अर्थर्ववेदे रूपकालंकारहा उपमाया अनंतरम रूपकालंकारश्य गड़ना भवते रूपकालंकारे उपम्मेयो पमानयो अभेदाहा द्रिश्यत्रूपकस्य व्योद्पत्तिरस्ती रूपयती एकताम नयतीती रूपकम अथर्व वेदे दिविधस्य रूपकस्य स्वरूपम द्रिश्यते प्रथमो अस्ति दिर्गरूपकाहा अस्मिन उपमेयो पमानयोर मध्य दिर्गम अंतरालं भवते यथा अथर्व वेदस्य गो सुक्ते प्राप्यते प्रजापतिस्य परमेष्ठी चो स्रिंगे इंद्रा सिरो अगनिरल लाटं यमह क्रिकाटं सोमो राजा मस्तिस्को ध्योरुत्त रहनों प्रथिब्यदा रहनों विद्यु जिहवा मरुतो दंता रेवतीर ग्रीवाहा कृतिका स्कंधा धर्मो बहा मित्रस्च वरुणस्चांसो त्वस्ताचार्यमाच दोशणी महादे वीबाहु हु। अत्रा गवी विश्वरुपश्य दर्शनम भवते अस्विन गोश्रिंगयो हो प्रजापतिही परमेष्ठीस्च देवताहा स्ताहा सिरसी इंद्रहा ललाटे अगनिहीं मस्तिसके सोमह उत्तरहनुमध्य द्योहु अधरहनव प्रथिवी जिहवायाम विद्युत दंतेशुमरुत गृवायाम रेवती स्कंधे कृतिका अंसदेशयो मित्रावरुणों इत्यनेल प्रकारेन गोहु तत्तग अंगेशु देवतानामस्थानं प्रतिपाधितं अस्ते। अश्याधारेन वर्तमानी गूमध्य सरवी देवाह विराजमानाह संतीती विद्वान्सो वदंती। चत्वार श्रिंगात्रयो अश्यपादा द्वेशीर शेशप्त हस्ता सुजस्यों तृधाबधो रिशभोरो रवीती महो देवो मर्त्याम आविबेशों अत्र यज्यकर्मनी चत्वारो रित्विजो भवंती। ते चत्वारी स्रिंगात्रयो शंती। प्रातहा माध्यन्दिन सायम त्रिशवनानी त्रयोह अश्यपादात्रयो शंती। यजमानस्य तस्यपतनीच दुवे सीरसे स्तह। गायत्रयादी सब्तचंदांसी सब्तहस्ता स्थ। रिक्यजू सामभिही तृधावध्धम अस्ती। कामना प्रपूर्तये वरशां करोती। अतहा उरिशभाह स्त्रोत्र सब्दादी पुनहा पुनहा उच्चारणं करोती। अनेन प्रकारेण सहा प्रवढ रूप यज्यहा मनुस्य सु प्रविष्टहा अतहा यज्यस्य मनुस्य वाधिकारी अथर्म बेदे उल्लेखा लंकाराहा। अश्मिन निमित्त वस्तोहो बहुविधा उल्लेखो भवते। अस्यालंकारश्यनाम उल्लेखा लंकारह अस्ति जथा। अदितिर ध्यावर अदितिर अंतरिक्षम अदितिर माता सपिता सपुत्रहां विश्वे देवा अदितिही पंच जना अदितिर जायतम अदितिर जनित्मां अत्र अधिति ही उल्लेखा बारं बारं भवते मुहुर मुहुर भवते उल्लेख स्यालंकारह अत्र अस्ते अधिति द्यो अधिति ही अधिति ही अंतरिक्षम अधिति ही माता अधिति ही पंच जना अधिति रचातम अनेन प्रकारेन अत्र अधिति सवदस्य बारं बारं आवर्तनं भवते। दिव्या सुपर्णह सवेरो व्यक्षद दितेहे पुत्र भुवनानि विश्वा। उच्चा पतंत मरुडं सुपर्णं मध्धे दिवस्तरणिं भ्राजमानं। दिवस्प्रिष्टे धाव मानं सुपर्णं। सेनो निर्चक्षचा दिभ्या सुपर्णा सहस्त्रपाच्छतयो निर्वयोधाह अथर्ववेदे अतिसयोक्त्यलंकाराह अत्र अतिसयोक्ती द्रिश्यते जथा इंद्रसुक्ते प्राप्यते अनडवान दाधार प्रिथेवी मुतध्याम नडवान दाधार ओर्वं तरिक्षम अनडवान दाधार प्रदिशह शडूर वीर नडवान विश्वं भुवन्मा विवेशो अतर्ववेदे समासोक्त्यलंकाराह अतर्ववेदे समासरूपेड उक्तिर यत्र प्राप्यते तत्र समासोक्त्यलंकारो भवते यता ब्रिक्षम जदगावह परिशस्वजाना अनस्पुरं सरमर्चयंत्यरिभुम सरमश्ममध्या वयवद्यद्युमिंद्राव अतर्ववेदे अलंकारानाम प्रिश्ट भूमे अतर्ववेदे स्वकियस्य युगस्य प्रतिभिंबह समुपस्था पयते तस्मिन काले रिशी नाम चिंतना नाम आध्यात्मिक विचारा नाम वस्तु नाम ज्याना नान चादी नाम सरवं अत्रविंबितं भवते अतर्ववेदे अलंकार मध्यमेन संपूर्णस्य जगतास्वरूपम प्रतिपादितं हस्ते अलंकारा नाम प्रिश्टभूमव अतर्ववेदे मनुस्य पसु पक्षीत्यादी नाम चा स्वाभाविकी क्रियाहा नदी पर्वतादीनां चा विशयाहा वर्णितास्शंती अनेन अध्ययनेन सुक्ष्मान वेक्षणस्य दर्शनम अपि भवते ग्रिय सुक्तानां अध्ययने सामाजिकी प्रथानां ज्यानम भवते माता भूमिही पुत्रोहं प्रथिभ्याहा इतियनेन राष्ट्र भक्तिही ज्यायते उपमा लंका रस्य सक्ति मत्ता उपमा लंका रस्य सक्ति मत्ता किवस्ति इत्यस्मिन विसे बिभिधाहा विद्वांसाहा विचाराहा कृतबंताहा शंति ते बदन्ती इवसब दहा उपमालंकारस्य सक्ति रस्ति जथा अपियस्ति परंच इवसब दे सक्ति मत्ता अधिकास्षंति परंचा नेकी आचारियाहा उभयो हो सक्ति मत्तम समान रूपेड जथा त्रयंबकन्यजा महे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम उरवारुकमिव बन्धनान मृत्योर मुक्षियमां ब्रतात उरवारुकमिव अत्र इव आगच्छति स्रायंत इवसुरियं विशवे दिन्रस्य भक्षत बसूनि जाते जनमान ओजशा अत्र इव शब्दहा आगच्छत इतावता उपमालंकारह संजाता अतहा उपमालंकारस्य या शक्ति अस्ते सा अत्र द्रिश्यते अनेन प्रकारेण अथर्ववेदे अलंकाराह संथी सर्वेशाम अलंकाराणाम अवलोकनम अथर्ववेदे बयम द्रष्टुम सक्नुमहा अतहा अलंकाराणाम विशये इदम ज्यानम भावताम समेशाम शुखबोधाय अनेन प्रकाराह संथी इति उक्त्वा अहम बिरमामी धन्यवादहा